हेलो एवरीवन, आज हम increment एंड decrement operators के बारे में स्टडी करेंगे। अब increment और decrement operators क्या होते हैं, ये हम कह सकते हैं कि बाइनरी अरिथमेटिक operators हैं और इनका यूज़ करके हम variable की वैल्यू को वन से increment या decrement कर सकते हैं। अगर हम increment operator का यूज़ करते हैं, increment operator, और ये होता है आपका प्लस प्लस। अगर हम increment operator का यूज़ करते हैं तो किसी भी variable की वैल्यू को हम वन से increment कर सकते हैं। और अगर हम decrement operator का यूज़ करते हैं, decrement operator का यूज़, और इसे हम माइनस माइनस से डिनोट करते हैं, तो हम किसी भी variable की वैल्यू को वन से decrement कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, जैसे आ, हमने लिया यहाँ पे एक variable आई, आई लिया, इसे हमने प्लस प्लस कर दिया, increment operator लगा दिया इसमें हमने प्लस प्लस, तो जो भी वैल्यू होगी वो वन से increment हो जाएगी। जैसे आई की वैल्यू अगर हमने यहाँ पे ली है वन, तो अगर हमने ये प्लस प्लस operator का यूज़ किया है तो आफ्टर increment ये हो जाएगी टू। उसी तरह से अगर यहाँ पर हमने decrement operator का यूज़ किया है तो अगर आई की वैल्यू आपकी है यहाँ पे वन है और यहाँ पर हमने आई माइनस माइनस किया है, मीन्स decrement operator का यूज़ किया है, तो यहाँ पे आई की वैल्यू हो जाएगी आपकी जीरो। तो इस तरह से होता है। अब इसमें होता है postfix and prefix forms. हम देखते हैं postfix and prefix form. Postfix and prefix form. अब postfix and prefix form में क्या अंतर होता है? पोस्ट फिक्स में आ, कैसे करते हैं, अगर किसी भी वैल्यू को, जैसे हमने लिया postfix, postfix, postfix में हम डिनोट इस तरह से करते हैं। अगर increment operator है आपका तो हम डिनोट करते हैं इस तरह से आई प्लस प्लस।
मीन्स पहले वैल्यू जो रहती है वो यूज़ हो जाती है, आई की जो भी वैल्यू है वो यूज़ होगी। जैसे अगर वन है तो वो यूज़ होगी पहले, उसके बाद में वो increment होती है। और अगर decrement अगर देखा जाए, decrement operator की बात की जाए तो पोस्ट फिक्स में वैसे ही होता है, जो भी वैल्यू है पहले यूज़ होगी, जो भी वैल्यू होगी, अगर टू है थ्री है, जो भी वैल्यू है पहले यूज़ होगी, उसके बाद decrement होगा उसका, मीन्स उसके बाद में वो वन होगी। और यहाँ पर अगर हम पोस्ट फिक्स में increment operator का यूज़ करते हैं तो यहाँ पे आई की वैल्यू पहले यूज़ होगी, उसके बाद में इसका increment होगा, इस तरह से। अगर हम बात करते हैं अब नेक्स्ट प्रीफिक्स फॉर्म की। प्रीफिक्स फॉर्म, प्रीफिक्स फॉर्म में क्या होता है कि वैल्यू पहले, अगर increment की बात करें हम तो पहले वैल्यू increment होती है इसमें और उसके बाद में यूज़ की जाती है। और अगर decrement की बात करें तो इसमें भी पहले decrement होगा, उसके बाद में वैल्यू यूज़ की जाएगी। इसका यूज़ करके हम आ, किसी भी variable की वैल्यू को increment या decrement कर सकते हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल बताती हूँ, एक एक ही बताती हूँ increment का। पहले पोस्ट फिक्स के लिए बना बता देती हूँ। पोस्ट फिक्स पोस्ट फिक्स के लिए दे, देखते हैं हम। जैसे हमने कोई भी variable लिए हैं, इंटीजर ए और एक variable और लिया है पी, कॉमा करके, इसकी वैल्यू मैंने जैसे दे दी है यहाँ पे ट्वेंटी। अब मैंने यहाँ पे किया है एक variable ए जो था उसमें बी variable की वैल्यू को increment किया, पोस्ट फिक्स वे है ये यहाँ पे। अब यहाँ पे मैंने लिया है कि ए इक्वल्स टू बी, जो भी बी की वैल्यू होगी increment होकर जो भी वैल्यू आएगी बी की वैल्यू मैंने असाइन करवा दी है यहाँ पर ए को। फिर उसके बाद में आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं। अगर आपको बी प्लस प्लस की जगह पे आप इस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं, बी प्लस वन, इस टाइप से भी आप यूज़ कर सकते हैं इस स्टेटमेंट को। तो आप इस जगह देखेंगे कि जो भी आउटपुट होगा हमारा, यहाँ से देखते हैं हम, इस फॉर्म में आउटपुट आपका होगा। बी की वैल्यू क्या होगी, पहले आपकी प्रिंट होगी, ए इक्वल्स टू अगर हम यहाँ पे प्रिंट करवाते हैं तो ए की वैल्यू क्या होगी आपकी, ट्वेंटी हो जाएगी, क्योंकि बी क्या था यहाँ पर ट्वेंटी था, तो पहले वैल्यू यूज़ होगी यहाँ पे ट्वेंटी।
उसके बाद में ए इक्वल्स टू बी किया है। अब यहाँ से ए की वैल्यू क्या आएगी नेक्स्ट में, ए की वैल्यू वन increment हुई है, तो अब यहाँ पे होगी ए की वैल्यू ट्वेंटी वन, वन से increment होगा यहाँ पे। तो इस तरह से आपका आउटपुट मिलेगा। उसी तरह से अगर हम प्रीफिक्स का देखते हैं, प्रीफिक्स में, प्रीफिक्स फॉर्म में वैसे ही हमने लिया है, बिल्कुल इंटीजर ले लिए हैं ए बी। यहाँ पे मैंने वैल्यू ले ली है, कुछ भी आप ले सकते हैं, जैसे टेन ले ली है यहाँ पे। अब ए इक्वल टू, अब यहाँ पे प्रीफिक्स increment में यूज़ कर रही हूँ, प्लस प्लस बी। तो इस कंडीशन में क्या होगा आपका, और एक और स्टेटमेंट यहाँ पे ए इक्वल्स टू बी, एक और स्टेटमेंट मैंने यूज़ करा। तो इस कंडीशन में क्या होगा कि यहाँ पर जो बी की वैल्यू है टेन, तो यहाँ पर आएगी, तो बी की वैल्यू सबसे पहले वो increment करेगा, मीन्स इलेवन हो जाएगी यहाँ पर। तो ए की वैल्यू क्या आएगी यहाँ पर, इलेवन यूज़ होगी। ये इस तरह से। अगेन आप जब अगर ए को अगेन हम प्रिंट कराएंगे तो वही सेम वैल्यू ही आएगी ए में, क्योंकि increment पहले ही हो गया है, इसलिए यहाँ पर भी आंसर आएगा इलेवन। तो इसका हम program भी बना सकते हैं, बस हमें प्रिंट करवाना है इस तरह से। मैं आपको एक इसी का एक program सी का बना के बताती हूँ, इस पेपर पर ही बनाती हूँ, आप लोग आपके सिस्टम पर उसे बना के रन करवाइए और आउटपुट देखिए। मैं यहाँ पे बनाती हूँ program, हैश इंक्लूड, आपको दो फाइल्स इंक्लूड करानी है, header files, S T D O dot H and second file है hash include conio dot H. अब यहाँ पर void main function, void main function लिया, करली ब्रेस ब्रैकेट्स ओपन। अब यहाँ पे वही variable लेंगे, integer a p equals to ten. फिर यहाँ पे हम C L R S C R clear screen के लिए यूज़ करेंगे। यहाँ पे अब मैंने यहाँ पे लगा दिया है a equals to plus plus a equals to plus plus B, इस तरह से। अब इसे मैं पहले प्रिंट कराऊंगी, यहाँ पे प्रिंट एफ, अब इंटीजर टाइप है, आ, मैं यहाँ पर इसमें डाल दूँगी स्टेटमेंट प्रीफिक्स increment मैं डाल देती हूँ यहाँ पर prefix increment operator increment simple इतना ही से डाल दिया equal to A equal to. अब यहाँ पे पूरा स्टेटमेंट आपको लिखना है, परसेंट डी कॉमा करके। अब वैल्यू किसकी प्रिंट होगी, ए की, ये ए, पैरेंथेसिस क्लोज करके आपको सेमी colon लगाना है। फिर उसके बाद में अगेन एक और statement A equals to B, फिर यहाँ पे अगेन प्रिंट एफ। अब आप डायरेक्ट लिख सकते हैं after increment value of A, value of A equals to, यहाँ पर भी परसेंट डी लगाया मैंने, कॉमा करके ए की वैल्यू को प्रिंट किया, सेमी colon, और फिर get C H curly bracket close. तो इस तरह से आप देखेंगे जब ये program टाइप करके तो आपको इस तरह का आउटपुट मिलेगा। और अगर इसी को आप पोस्टफिक्स के लिए करना चाहते हैं तो आप ये जो increment operator है उसको बी के जस्ट बाद में लगाइए और यहाँ पर भी आप स्टेटमेंट आप राइट डाउन कर सकते हैं पोस्टफिक्स increment, तब आपको अदर रिजल्ट मिलेगा दूसरा। तो आप इनको करके देखिए और मुझे कमेंट करके बताइए। आप अब हम देखते हैं conditional operator. इसमें यूज़ होता है question mark एंड colon, इनका यूज़ होता है। और ये एक ternary operator होता है जो कि थ्री operands पर वर्क करता है। इसका सिंटैक्स इस तरह से होता है, जैसे हम यहाँ पर कोई भी variable उसको लिखते हैं, थर्ड variable यहाँ पर राइट डाउन करते हैं, फिर यहाँ पर कंडीशन होती है और question mark, फिर उसके बाद में नेक्स्ट variable, ये variable यहाँ पे कोई सा भी हो सकता है, next variable one and variable two, इस तरह से होता है सेमी colon. इस तरह से हम यूज़ करते हैं।
अब इसका मैं एक आपको शॉर्ट एक program इसी में बना के बताती हूँ तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। और इसको आप आपके सिस्टम पर भी रन करके देख सकते हैं सी लैंग्वेज में। देखिए, मैंने सबसे पहले तो दो हेडर फाइल यहाँ पे इंक्लूड कर दी, hash include S T D O dot H and again hash include conio dot H. फिर void main function का यूज़ किया मैंने यहाँ पर, करली ब्रैकेट ओपन। अब यहाँ पे मैं वैल्यूज़ लेती हूँ, डायरेक्ट इंटीजर वैल्यूज़ हैं। ए इक्वल्स टू मैंने ले ली है twenty five and B equal to fifty. एक और मैंने ले लिया है variable c। ये इस तरह से मैंने A B and C three variables लिए हैं और दो की वैल्यू ले ली है। यहाँ पर मैं इनपुट नहीं करा रही हूँ, डायरेक्ट वैल्यू यहाँ पे इनिशियलाइज कर दी है मैंने। अब यहाँ पे मैं conditional operator का यूज़ करूँगी। तो इस तरह से स्टेटमेंट मैंने आपको स्ट्रक्चर में बताया है, variable equal to condition question mark variable one and colon लगा के variable टू, फिर सेमी colon से स्टेटमेंट क्लोज होता है, एंड होता है। तो यहाँ पे मैं लगाती हूँ स्टेटमेंट आपका c इक्वल टू सी जो है थर्ड variable है जिसमें वैल्यू आएगी, आपका रिजल्ट आएगा। c इक्वल टू कंडीशन लगा दी मैंने ए ग्रेटर देन बी, फिर question mark A colon B. तो अब यहाँ पे मैंने फिर प्रिंट कराई है वैल्यू, प्रिंट एफ, आप सी की वैल्यू प्रिंट कराना है आपको, तो आप लिख सकते हैं यहाँ पे value of C equal to, अब इंटीजर टाइप है इसलिए परसेंट डी में ले रही हूँ, डेटा टाइप इसका इंटीजर है, परसेंट डी लिया मैंने, double quote close comma C, C की वैल्यू आएगी सेमी colon. फिर मैंने यूज़ किया गेट सी एच फंक्शन और अगेन करली ब्रैकेट क्लोज कर दिया। ये एक शॉर्ट program है। यहाँ पे आप C L R S C R का भी यूज़ करेंगे, C L R S C R function का। इससे स्क्रीन आपकी क्लियर होगी, कोई भी गार्बेज वैल्यू जो पहले की होगी वो नहीं शो होगी आपको। तो ये एक आपका शॉर्ट program बनेगा। तो इसमें कैसे चेक होगा, देखिए यहाँ पर C equal to A greater than B, तो हम कंडीशन यहाँ पर चेक होती है। ए की वैल्यू है ट्वेंटी फाइव, ग्रेटर देन है फिफ्टी के, ये कंडीशन चेक होगी। तो यहाँ पे कंडीशन फॉल्स होती है क्योंकि ट्वेंटी फाइव ग्रेटर देन फिफ्टी नहीं है, इसलिए कंडीशन फॉल्स। तो बी की वैल्यू प्रिंट होगी, मतलब आफ्टर colon जो है variable उसकी वैल्यू सी को इनिशियलाइज होगी। और अगर ये कंडीशन आपकी ट्रू होती, अगर कंडीशन ट्रू होती तो question mark के जस्ट बाद वाली वैल्यू आपकी इनिशियलाइज होती इस सी variable को। इसी तरह से होता है conditional operator. आप इसको, ये जो दो मैंने program बताए हैं, increment decrement operator का और conditional operator का, ये प्रोग्राम्स आप आपके सिस्टम पर कंपाइल एंड रन करके देखिए और मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइए आपको ये अच्छे से समझ में आए हैं या नहीं। ओके, तो हम नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं bit wise operator and special operators. Okay, thank you.